ओपो लांच करने वाले अपने ब्रेंड न्यों स्मार्टफोन को इसका नाम है ओपो रहनु 5 5G light जहांपके दोस्तों ओपो के ब्रेंड न्यों स्मार्टफोन में हम लोगा Qualcomm Snapdragon 750G SoC प्रोसेसर का ओप्शन देखने मिल जाएगा जो कि हम लोगा एक Octa-Core प्रोसेसर होगा और यह प्रोसेसर हम लोगा 2.2 GHz पे clocked होगा इस फोन हम लोगा 6GB RAM और 8GB RAM का option देखने मिल जाएगा जो कि हम लोगा 128GB और 256GB onward storage के साथ में आएगा जहांपे कि आप इस फोन के storage को expand करा सकते हैं external microSD card लगाके इसकाला दोस्तों उप्वो के brand new smartphone में हम लोगे 4000 mh की बड़ी बैटरी देखने मिल जाएगी जो कि हम लोगे USB Type-C और fast charging technology के साथ में आएगा इस समय दोस्तों उप्वो के brand new smartphone में हम लोगा 6.43 इंच की full HD plus AMOLED डिस्प्ले देखने मिल जाएगी जो कि हम लोगे 1080 x 2400 pixel resolution के साथ में आएगा जो कि हम लोगे full HD plus display होगी जहां पर हम लोगे इस डिस्प्ले में selfie cutout के लिए पंचोल डिस्प्ले देखने मिल जाएगा और चौथा camera हम लोगा 2 megapixel का देखने मिल जाएगा जहां पर कि यह चारो ही camera हम लोगे LED flash light के साथ एक module में अरेंज होंगे इसकर दोस्तों उप्वो के brand new smartphone में हम लोगा Android 11 का support देखने मिल जाएगा out of the box जो कि तो काफियादी अच्छी बात है इस पॉ के right side में हम लोगा volume rocker की और power button का option दिखने मिल जाएगा ओपो के brand new smartphone की कीमत हम लोगे 24,999 रुपय होगी और दोस्तों यह बताया जा रहा है कि ओपो का brand new smartphone हम लोगा mid of 2021 में launch होगा फिलाल दोस्तों मैं बतातू कि ओपो लॉंच करने वाला अपने brand new smartphone को जिसका नमें OPPO Reno5 5 लेकिन ओपो ने ऑफिशल तोर स्पेसिफिकेशन के बारे में साजया नहीं किया है यह सारे हम लोग की leaks और rumors है फिलाल उस्तों छोटे information वाल वीडियो ओपो पे brand new smartphone ओपो Reno5 5G light के बारे में नमस्कार जोस्तों मेरा नहीं मैं आयूश्य स्वागत आपके मेरे YouTube चैनल पे हिंद बंदे महत्तरम